दोस्तों आज की वीडियो में नोकिया, सैमसंग, मोटोरोला, पोको या फिर Realme 7 सीरीज सबके लिए गुड न्यूज़ है। एक एक करके सब मैं आपको बताऊंगा, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। पहले हम बात करते हैं नोकिया के बारे में। ये तो आप जानते हैं कि आपको नोकिया के फ्लैगशिप फ़ोन्स भी देखने को मिलते हैं। दिक्कत यह है कि इनका प्राइस काफ़ी ज़्यादा रहता है। अब अच्छी बात यह है कि नोकिया काम करना स्टार्ट कर रहा है बजट फ्लैगशिप फ़ोन्स पर। आपको नोकिया की तरफ से फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन देखने को मिल जाएंगे बहुत ही अच्छी प्राइसिंग पे, सस्ते वाले फ्लैगशिप फ़ोन। और जहाँ तक मुझे लगता है ये आपको मिलेंगे ऑनलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन, तभी इनको लॉन्च किया जाएगा बहुत ही अग्रेसिव प्राइस पे। अब हम वेट करते हैं इनको लेकर कुछ और डिटेल कब तक सामने निकल के आती है। जैसे कि आजकल नॉन चाइनीज स्मार्टफोन्स का ट्रेंड चल रहा है, तो ऐसे में नोकिया भी इस चीज़ का फ़ायदा उठाने वाला है। आप इसके बारे में क्या कहते हैं बताना मुझे कमेंट्स में। अगर आपको नोकिया का फ्लैगशिप किलर मिलता है पच्चीस हज़ार की रेंज में या फिर थर्टी थाउजेंड की रेंज में, तो क्या आप इसको लेना पसंद करेंगे फ्लैगशिप प्रोसेसर के साथ? इसके बाद अगर हम फ्लिपकार्ट की बात करते हैं तो फ्लिपकार्ट पे मोबाइल बोनांजा सेल स्टार्ट हो चुकी है और मैं आपको इस सेल पे एक वीडियो भी दे चुका हूँ, ये आप चेक कर लेना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे इस सेल को लेकर। मतलब मुझे ये सेल उतनी पसंद नहीं आई है। बहुत ही कम फ़ोन ऐसे हैं यहाँ पर जो आप बिना किसी डाउट के बाय कर सकते हैं। ज़्यादातर फ़ोन है यहाँ पर इग्नोर करने वाले, तो देख लेना वीडियो कुछ भी परचेज करने से पहले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसी हमें सेल मिलती थी लॉकडाउन से पहले, वैसी हमें सेल कितने टाइम से देखने को नहीं मिली है। अब हम वेट करते हैं बिग बिलियन डेज में हमें क्या नया देखने को मिलता है। ये सेल आपको अक्टूबर में देखने को मिल जाएगी। जो लीक्स कह रहे हैं उनके अकॉर्डिंग ये रहेगी इस साल की सबसे बड़ी सेल, क्योंकि इन दिनों में स्टॉक काफ़ी बच चुका है फ्लिपकार्ट अमेजोन के पास, तो स्टॉक को क्लियर करने के लिए बड़े वाली सेल लगाई जाएगी फ्लिपकार्ट अमेजोन दोनों साइट्स पर। तो वेट करते हैं क्या निकल के आता है, अक्टूबर में सब क्लियर हो जाएगा। कुछ और कंफर्म होते हैं इसके बारे में मैं आपको अंदर की बात बता दूंगा। बाकी दोस्तों इस चैनल पे मोटो जी नाइन का भी गिव अवे स्टार्ट हो चुका है, ये वीडियो देखने के बाद पार्टिसिपेट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चार हज़ार और चाहिए वन मिलियन कंप्लीट करने के लिए, जल्दी से पूरे करवा दीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में। अब बात करते हैं हम रियलमी के बारे में। दोस्तों Realme 7 और Realme 7 Pro ये दोनों फोन आपको जल्दी इंडिया में देखने को मिल जाएंगे। अब इन दोनों स्मार्टफोन्स की पूरी डिटेल सामने निकल के आ चुकी है। आप इस डिटेल को बिल्कुल कंफर्म भी मान सकते हैं, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग ऐसा ही आपको मिलेगा Realme 7 और Realme 7 Pro। इससे पहले आपको जो Realme 6 और Realme 6 Pro मिले थे, मुझे लगा था आपको Realme 7 सीरीज में मेजर अपग्रेड देखने को मिलेगा, बट ऐसा नहीं है। हालांकि कुछ अपग्रेड है जो कि बहुत ही अच्छा है, बट कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको सेम मिल रही हैं पहले की तरह ही। थोड़े थोड़े अपग्रेड आपको इन दोनों में देखने को मिलेंगे। जैसे कि पहला अपग्रेड है प्रोसेसर में, यहाँ पर आपको मिलेगा Realme 7 में MediaTek Helio G95 और 6 में था G90T।
बैटरी आपको मिलेगी पाँच हज़ार एम एच की, यहाँ पर भी हमें अपग्रेड देखने को मिल चुका है बैटरी में। डिस्प्ले यहाँ पर ऑलमोस्ट आपको सेम ही देखने को मिलेगा, 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और आईपीएस एलसीडी पैनल। देखना ये होगा डिस्प्ले की ब्राइटनेस यहाँ पर कैसे हमें मिलती है। जो रियलमी 6 था वो काफ़ी डिम डिस्प्ले था। सेम वही साइड में मिलेगा आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर। जो मेन गेम खेला रियलमी ने वो खेला है Realme 7 Pro के साथ। मतलब अब ऐसा काम हो चुका है, आप Realme 6 Pro भी लेना पसंद करेंगे और Realme 7 Pro भी। Realme 6 Pro में आप जानते हैं आपको मिला था 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और साथ में आईपीएस एलसीडी पैनल। लेकिन अब जो Realme 7 Pro है यहाँ पर आपको मिलेगा AMOLED display in display fingerprint scanner के साथ। ये मैं कहूँगा एक बहुत ही अच्छा अपग्रेड है। पैनल यहाँ पर 60 हर्ट्ज का है, लेकिन एमोलेड डिस्प्ले आपको इस बार मिलने वाला है इस फोन में। ये बात आप बिल्कुल कंफर्म मान सकते हैं। तो एमोलेड डिस्प्ले के लिए मैं थम्स अप देना चाहूँगा रियलमी को। अब आपके सामने Realme 6 Pro भी रहेगा 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ, जहां पर आपको मिल रहा है आईपीएस एलसीडी पैनल और इसके साथ में रहेगा Realme 7 Pro AMOLED display के साथ 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। दोनों में आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन 720G। तो कंफ्यूजन यहाँ पर आपके लिए नेक्स्ट लेवल की होने वाली है। बताओ मुझे कम्युनिटी टैब में कौन सा फोन आप लेना पसंद करोगे, वहां पर मैं आपको एक पोल दे रहा हूँ। और Realme 7 Pro में आपको अपग्रेड मिल सकता है बैटरी चार्जिंग में। 65 वोल्ट की चार्जिंग ये फोन सपोर्ट करेगा 4500 mAh की बैटरी के साथ। कैमरा आपको मिलेगा 64 मेगापिक्सल का। उम्मीद है इस बार आपको सोनी का सेंसर दिया जाएगा, जैसे कि आपको मिला है Samsung Galaxy M31s में। ऐसे भी बहुत स्ट्रॉन्ग रूमर सामने निकल के आ चुके हैं। सोनी IMX 682 इसमें आपको मिल सकता है Realme 7 Pro में। इसके अलावा 15,000 से कम में आपको नार्जो 20 सीरीज भी देखने को मिल जाएगी, नार्जो 20 और नार्जो 20 प्रो। इसको लेकर अभी ज़्यादा डिटेल नहीं आई है कि आपको इनमें मिलने वाला है, बट ये बात कंफर्म है नेक्स्ट मंथ कुछ ना कुछ आपको धमाका मिलेगा रियलमी नार्जो सीरीज के अंदर भी। और जो Realme X7 series है इसके लिए भी आपको थोड़ा और वेट करना पड़ेगा, इतनी जल्दी ये आपको नहीं मिलेगी इंडियन मार्केट में, क्योंकि यहाँ पर 5G का सपोर्ट आपको मिलने वाला है मीडियाटेक डायमेंसिटी प्रोसेसर के साथ। कौन सा रहेगा इसको लेकर बहुत बड़ी कंफ्यूजन चल रही है। जो सबसे रिसेंट लीक है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको मिल सकता है Realme X7 में मीडियाटेक डायमेंसिटी 800U processor और X7 Pro आ सकता है स्नैपड्रैगन 860G या फिर मीडियाटेक डायमेंसिटी 1000 प्लस के साथ। तो अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है कि कौन सा आपको मिलेगा Realme X7 और X7 Pro में, सब कुछ अभी हवा में है। तो इसका आप फिलहाल वेट मत कीजिएगा, इसको भी बहुत टाइम लगेगा, लेकिन जो Realme 7 Pro है उसका वेट करना बनता है। अब बात करते हैं सैमसंग के बारे में। सैमसंग को लेकर दो अपडेट्स हैं। पहला अपडेट है सैमसंग गैलेक्सी M51 को लेकर। मैं जानता हूं आप में से काफ़ी लोग इस फोन का वेट कर रहे हैं। अब यहाँ पर इस फोन का डिज़ाइन भी सामने निकल के आ चुका है। इस तरह का आपको मिलेगा सैमसंग M51, मतलब डिज़ाइन इसका सेम ऐसा ही लग रहा है सैमसंग गैलेक्सी M31s की तरह। मेरे अकॉर्डिंग सब कुछ यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट सेम मिलेगा M31s की तरह, बट प्रोसेसर यहाँ पर चेंज किया जाएगा इस फोन में। स्नैपड्रैगन 730G इसमें आपको मिल सकता है। ऐसे बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीक सामने निकल के आ चुके हैं। कुछ टाइम पहले लीक आए थे 730 को लेकर, बट 730 यहाँ पर नहीं होगा, ये बात अब कंफर्म हो चुकी है। तो 730G, 732, या फिर 720G, इनके आसपास कुछ आपको मिल जाएगा। कुछ भी कंफर्म होते ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, बता नहीं सकता लेकिन ऐसे ही कुछ होने वाला है। अभी मैं आपको वही बता रहा हूँ जो लीक्स निकल के आए हैं, जो कंफर्म चीज़ है उसके लिए थोड़ा सा भी आपको वेट करना पड़ेगा, वीडियो आपको मिल जाएगी। दूसरा अपडेट है Samsung Galaxy Tab S7 Plus और S7 को लेकर। ये दोनों टैब इंडिया में लॉन्च हो चुके हैं और इनकी प्री बुकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लिंक दूंगा, वहां पर जाकर आप सब डिटेल चेक कर सकते हैं। मुझे ये दोनों टैब काफ़ी सही लगे हैं, खास करके टैब S7 Plus जो कि आता है एमोलेड डिस्प्ले के साथ। उसके अलावा यहाँ पर है स्नैपड्रैगन 865 प्लस। ये फ्लैगशिप टैब यूज़ करने का मज़ा ही कुछ और होने वाला है। चाहे आपको कंटेंट देखना हो, यहाँ पर है एमोलेड डिस्प्ले जो कि आप सब जानते हैं टॉप क्लास का रहता है, या फिर आपको गेमिंग करनी हो, स्नैपड्रैगन 865 प्लस आज की डेट में क्वालकॉम की तरफ से ये सबसे बेस्ट प्रोसेसर है। अब बात करते हैं मोटोरोला के बारे में। मोटो जी नाइन आपको देखने को मिल चुका है स्नैपड्रैगन 662 के साथ। इसका प्राइस है 11499। अब आपको मोटो जी नाइन प्लस भी देखने को मिल सकता है, यहाँ पर आपको मिलेगा Snapdragon 730G। Motorola one fusion plus आप जानते हैं कैसा ये फ़ोन था, इसका छोटा भाई आप इस फ़ोन को बोल सकते हैं। इससे थोड़ा कम प्राइस रहेगा मोटो जी नाइन प्लस का। उम्मीद की जा रही है अक्टूबर तक आपको ये फ़ोन इंडिया में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा पोको ने भी पोको एक्स थ्री की तैयारी शुरू कर दी है। पोको एक्स टू आप जानते हैं कितना पॉपुलर ये स्मार्टफोन है। यहाँ पर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 730G। इसका सक्सेसर रहेगा पोको एक्स थ्री। मुझे लगता है जो रेडमी के थर्टी फाइव जी चाइना में है उसको इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा पोको एक्स थ्री के नाम से। बट मैं अभी इसको लेकर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं हूँ, बट ये बात कंफर्म है जल्दी आपको ये फ़ोन मिल जाएगा इंडियन मार्केट में। अब देखते हैं हम एसस ज़ेनफोन 7 सीरीज़। देखो दो फ़ोन लॉन्च हो चुके हैं ताइवान में, ज़ेनफोन 7 और ज़ेनफोन 7 Pro। अभी आपको इनकी प्राइसिंग ज़्यादा लग रही होगी तो टेंशन आप बिल्कुल मत लो, इंडिया में ये दोनों फ़ोन कम प्राइस पे लॉन्च किए जाएंगे। फ्लैगशिप फ़ोन है ये एसस की तरफ से, स्नैपड्रैगन 865 और 865 प्लस के साथ। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी आपको मिल रही है, साथ में full view display, triple camera setup जो कि है एक फ्लिप कैमरा। अच्छी बात यह है कि इस बार आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल चुका है 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। पिछली बार जो आपको मिला था एसस ज़ेनफोन 6Z, वहाँ पर था नॉर्मल IPS LCD panel. तो वेट करते हैं हम कब ये फ़ोन आएंगे इंडियन मार्केट में। ये फ़ोन मुझे लगता है, तो वेट करते हैं हम कब ये फ़ोन आएंगे इंडियन मार्केट में। और गैस करके बताओ आपके अकॉर्डिंग इनका इंडिया में क्या प्राइस होगा एसस ज़ेनफोन 7 का। मुझे लगता है 35 के आसपास। आज की इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको कुछ हेल्प मिली होगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.